हे गाइस, देखो यहाँ पर कुछ लोगों का मानना है कि बाज़ार में बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है और बाज़ार इसके लिए मतलब तैयारी पहले से ही कर रहा है, ये कुछ लोगों का मानना है। अब कौन से कौन से ऐसे स्टॉक हैं जहाँ पर मतलब बड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, हमें वहाँ से एक कदम दूर हो जाना चाहिए। जैसे देख लेते हैं आज के डेट में भी बाज़ार मतलब थोड़ा बहुत नीचे हुआ, फिर उसके बाद मतलब एक तरीके से कंसोलिडेट करने की कोशिश किया। पिछले पाँच दिनों में भी बाज़ार में कोई बहुत बड़ी मतलब जंप नहीं है, नॉर्मल नॉर्मल है, बीच में आया है, लेकिन देख सकते हो पिछले एक महीने में भी zero point seven four percent है, ये भी बहुत है। लेकिन फिर भी बाज़ार में एक छोटी सी मैं आपको बोलूँगा आशंका, मतलब नेगेटिविटी फैल रही है। मतलब कुछ लोग एक्सपर्ट लोग हैं जो बड़े-बड़े एनालिस्ट वगैरह होते हैं, देखो कुछ जो एक्सपर्ट का क्या मानना है कि what is the biggest risk in the market now. अभी मतलब, मतलब क्या ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है Market में जो बाज़ार को गिरा सकता है। इन्होंने शॉर्ट वे में बताया, आप चाहो तो यहाँ आप शॉर्ट में पढ़ के जान सकते हो, नहीं तो पूरा आर्टिकल भी आपको पढ़ना पड़ सकता है। ये जो करेंसी डिवैल्यूएशन आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर जो पैसा प्रिंट किया जा रहा है इस हिसाब से भाई ये इन्फ्लेशन को बहुत ज़्यादा हिट करेगा और यही एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि भाई इंटरेस्ट रेट जो है ना वो बढ़ाया जाएगा, बहुत कभी भी बढ़ाया जा सकता है। वही आपको बताया जा रहा है साफ-साफ कि ये Market जो है थोड़ा एक वर्स, मतलब एक तरीके से देखोगे तो ज़्यादा खतरनाक पोजीशन में पहुंच जाएगा, बताया जा रहा है। I believe the Fed will continue to raise take, यहाँ पर बताया जा रहा रेट, रेट जिस तरीके से इंक्रीज़ किया जाएगा हर बार, और भाई इस बार तो और ज़्यादा इंक्रीज़ किया जाएगा, तो ये जो इन्फ्लेशन है ना बहुत हाई पहुंच जाएगा, और जिसके कारण अमेरिका में एक थोड़ा बहुत मतलब, अ, Market को लग रहा है कि मतलब ज़्यादा वोलेटाइल रहेगा या थोड़ा बहुत और गिर सकता है। Student loan, home loan, study loan, ये सारे जो बहुत सारे हैं तो भाई वो लोग परेशान हो रहे हैं। अब जितना रेट बढ़ता जाएगा तो तकलीफ़ और ज़्यादा उतना बढ़ती ही जाएगी। साथ साथ में अमेरिका की बात तो हो गई, लेकिन अगर आप चाइना की बात कर लेते हैं, चाइना तो चाइना में भी मतलब वहाँ भी एक तरीके से टेरिबल टाइम चल रहा है, जो Market को बहुत ज़्यादा जो है मतलब नीचे लेकर आ रहा है। अब च-, अमेरिका फर्स्ट में है, चाइना सेकंड में है, तो भाई यही दोनों अगर गिर जाएंगे तो ग्लोबल Market अगर आप देखो तो वो आराम से क्रैश हो ही जाएगा। यहाँ पर बताया जा रहा परफॉर्मेंस हैज़ बीन, यहाँ देख सकते हो, हैज़ बीन वेरी बैड। और यहाँ पर इकोनॉमिक में थोड़ी बहुत एक शंका बताया जा रहा है, मतलब होगा ही होगा ऐसा बोलना मुश्किल है, लेकिन फिर भी जब चाइना में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है भाई, तो चाइना हो गया, अमेरिका हो गया, तो इसके साथ साथ क्या होगा कि भाई पूरे एक्सपोर्ट Market में नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। और फिर अब देखोगे तो पाकिस्तान भी महंगाई में पूरी तरीके से डूब चुका है, और पाकिस्तान में की, की जो कंपनी है तो वहाँ पर क्या बोलते हैं, टैक्स बढ़ा दिया गया था। मतलब हमारे यहाँ जो टैक्स लगता है वो ठीक है, लेकिन वहाँ पर और ज़्यादा टैक्स बढ़ा दिया गया था, तो वहाँ के Market में भी काफ़ी बड़ा गिरावट देखने को मिला। तो मतलब महंगाई के कारण हर जगह प्रॉब्लम हो रहा है, श्रीलंका वगैरह हो गया। जैसे कि जब टी टी एम एल भाग रहा था बीस बीस परसेंट के स्पीड से, तब भी मैंने आपको बताया था कि टी टी एम एल से दूर रहिएगा, कोई फ़ायदा नहीं है ऐसे स्टॉक को ख़रीदने से। और आज देखिए गिरना भी स्टार्ट हो गया है पूरी तरीके से। आज के रेट में देखेंगे तो सेवन परसेंट की गिरावट देखने को मिली है।
ऊपर की बात कर लेते हैं तो भाई ऊपर से सिक्सटीन परसेंट स्टॉक गिर चुका है, देख लीजिए पिछले पाँच दिनों में सिक्सटीन परसेंट स्टॉक गिर चुका है। इसीलिए बोलता हूँ दूर रहो। भले ही दो चार दिन में स्टॉक बहुत ऊपर गया, पाँच दिन दिन के अंदर जो इसने फोर्टी परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया, लेकिन हमें दूर रहना है ऐसी चीज़ों से, बिल्कुल दूर का मतलब नहीं खरीदना है। साथ साथ देख लेते हैं विनाइल केमिकल में अब, अब आपको एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा। स्टॉक ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया। यहाँ से हो सकता है कि फोर्टी फिफ्टी परसेंट के आजू बाजू में ये स्टॉक गिर सकता है। एक अच्छा आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा, अच्छा वाला आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा, क्योंकि स्टॉक बहुत ज़्यादा भाग चुका और मतलब दिल से ही आवाज़ आनी चाहिए कि हाँ भाई प्रॉफिट बुकिंग तो देखना मतलब होता है आराम से। तो इसमें टेंशन मत लीजिएगा, आप चाहो तो आराम से लेके निकल सकते हो। पूछे क्यों, सर्किट में नहीं है, आप कहीं पर भी माल बेच के निकल सकते हो, कंपनी ने आपके साथ कोई धोखा नहीं किया। उसके साथ साथ देख सकते हो नेस्ले इंडिया जैसे कि हाल आप देख लो, पिछले पाँच पिछले पाँच सालों से डेढ़ सौ परसेंट का रिटर्न है। अब आजकल के डेट में देखोगे तो ये स्टॉक में भी थोड़ा बहुत up and down up and down देखने को मिल रहा, क्योंकि ये डेली मतलब मतलब ये क्या है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, लोग दिन हो या रात हो, सुबह हो या शाम हो, इसका प्रोडक्ट यूज़ करते ही रहते हैं, है कि नहीं है। उसके साथ साथ बजाज फिनसर्व में भी आज गिरावट देखने को मिला, लेकिन टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बजाज फिनसर्व ने दिमाग लगाया और ये अपने शेयर्स को वापस लेके आ गया। देखिए इसका शेयर जो है ट्वेंटी थाउजेंड को टच करने वाला था और फिर ये कंपनी का शेयर का प्राइस इलेवन थाउजेंड के बाजू में पहुंच गया। कंपनी को कोई ऐसी तरकीब निकालनी थी जिससे वॉल्यूम बढ़ जाए, वॉल्यूम बढ़ने के बाद लोग ज़्यादा निवेश करेंगे और कंपनी का शेयर का प्राइस ऊपर आ जाएगा। तो कंपनी ने सब डिवीज़न ऑफ स्टॉक के लिए इन्फॉर्म कर दिया, बोनस मिलेगा, स्टॉक स्प्लिट मिलेगा। लोगों ने पैसा डाला, फिर ये ग्यारह हज़ार रुपये का स्टॉक आज देख लीजिए सत्रह हज़ार के बाजू में बैठा है। कितना लॉस है आप कंपनी में, कुछ नहीं है। देख लीजिए एक साल का डेटा देख लीजिए, कहाँ से कंपनी गिरना स्टार्ट किया था, बस खड़ा हो गया, बाजू में तो खड़ा है, थोड़ा सा बचा हुआ, तो ये थोड़ा सा गिरावट तो चलता है रहता नहीं, इतना ही अब बाजार गिरा हुआ है बजाज फिनसर्व। तो इसने दिमाग लगाया है। तो बजाज फाइनेंस से बजाज फिनसर्व भी ठीक है, लंबे समय के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए आपका विज़न होना चाहिए। सितंबर है ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव के बीच में, ये पाँच दिनों के अंदर सितंबर में फेड के तरफ से इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया जाएगा। तो इसके बाजू में Market में थोड़ी बहुत करेक्शन देखने को मिलेगी और अच्छा वाला करेक्शन देखने को मिलेगा। साथ में ये लास्ट में हो रहा है तो एक्सपायरी भी रहेगा। अब जब एक्सपायरी रहेगा तो लोग दबा के माल बेचेंगे और उसकी वजह से होगा क्या कि बिकवाली भी देखने को मिलेगा। इंटरेस्ट रेट जो था मतलब एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा बढ़ा दिया गया, तो ये जब दोनों आपस में मिल जाएंगे तो बाज़ार में एक छोटा बहुत करेक्शन मतलब बोल सकते हैं क्रैश देखने को मिल सकता है वहाँ पर। सितंबर ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव मतलब आप पाँच दिनों का डेटा ले लो, उसके बाजू में आपको देखने को मिल जाएगा। और पेटीएम से तो मैंने बोला ही है दूर रहने के लिए। और विप्रो देखो, जब तक इंटरेस्ट रेट बढ़ाया जाएगा तब तक IT sector की हालत ख़राब ही रहेगी। टीसीएस भी देखोगे तो पिछले एक सालों से गिरा हुआ है ट्वेंटी परसेंट, पिछले एक सालों से। जब टीसीएस नहीं चल पाया ग्यारह लाख करोड़ का Market कैप वाली कंपनी, तो विप्रो तो बहुत ज़्यादा गिर चुका पिछले एक साल में, मतलब फोर्टी फिफ्टी परसेंट गिर चुका। लोगों को सबसे ज़्यादा उम्मीद है कि कब खरीदना चाहिए विप्रो जैसे स्टॉक को, कब खरीदना चाहिए। देखो मैं अब आपको बताऊंगा, आज से ठीक दो महीने बाद विप्रो को मतलब ख़रीदना स्टार्ट कर सकते हैं। सितंबर, सितंबर में, सितंबर में ख़रीदो, फिर देखिएगा मार्च और अप्रैल तक बाज़ार बहुत ज़्यादा भाग चुका होगा और एटीन थाउजेंड तो छोड़िए ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड को भी क्रॉस कर चुका होगा और विप्रो जैसे स्टॉक्स भी डबल से ज़्यादा हो चुके होंगे। उसके साथ साथ आरबीएल बैंक वगैरह, देखो आरबीएल बैंक से भी दूर रहा करो। फेडरल बैंक में जो खबर आ रही है वो भी कंफर्म नहीं है, दूर रहिए। अपने पोर्टफोलियो में अच्छे स्टॉक रखने की कोशिश कीजिएगा। और अगर आप स्टॉक Market में नए हैं तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।